दोस्तों अगर बात करें तो जो Xiaomi है ना वो आने वाले समय में Mi 11 Ultra, जिसे वो सुपर फोन कह रहे हैं, वो लॉन्च करने वाली है। लेकिन 23 अप्रैल को जब ये फोन लॉन्च होगा तो ये अकेला फोन नहीं होगा, इसके साथ शायद आपको तीन और फोन देखने को मिल सकते हैं। जी हाँ, Mi 11 Ultra तो है, इसके साथ रेगुलर Mi 11 होने वाला है। यहाँ पे आपको Mi 11X और X Pro देखने को मिलेंगे। जी हाँ, ये जो चार फोन है आपको आने वाले समय में launch event में देखने को मिलेंगे। और सिर्फ इतनी ही बात नहीं है, इसके साथ Mi 11 Lite का भी प्लान है जो कि आने वाले समय में शायद Mi 11i नाम से India में लॉन्च हो जाए। और यह भी हो सकता है कि आने वाले समय में आपको Mi Max Fold भी देखने को मिले, क्योंकि Xiaomi की इनिशियली कुछ ऐसी प्लानिंग चल रही है कि आने वाले समय वो काफी कमाल की चीजें कर सकते हैं। लेकिन 23 अप्रैल को जो launch event होने वाला है वहां पे मल्टीपल फ्लैगशिप लेवल के जो फोन है ना वो रिलीज होने वाले हैं। और हाँ, यहाँ सिर्फ एक फोन रिलीज नहीं होगा, स्नैपड्रैगन 8 8 के साथ मल्टीपल फोन्स होने वाले हैं। चलिए इस वीडियो में सबके बारे में बात करते हैं। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सबसे पहले बात करता हूँ Mi 11 Ultra की। और हाँ, Mi 11 Ultra की प्राइस के बारे में सबसे पहले बात कर लेता हूँ, काफी सारे लोगों को इंटरेस्ट है। 11 Ultra एक प्रीमियम सुपर फोन के नाम से प्रमोट हो रहा है, फ्लैगशिप लेवल का होने वाला और किसी भी एंगल से एक सस्ता फोन नहीं होने वाला। इसकी जो एक्सपेक्टेड प्राइस रखी गई है अभी तक डीलर वगैरह से जो हमने इन्फो निकाली है वो ये कि सत्तर हजार रुपए हो सकती है। और ये हो सकता है कि इसके ऊपर इनिशियली कोई ICICI का डिस्काउंट या कुछ भी ऑफर वगैरह लगा के इसकी कीमत 65,000 तक हो जाए इसका इफेक्टिव प्राइस। तो हाँ, जहां पे वो वन प्लस नाइन प्रो से कंपीट कर सकता है और वीवो के एक्स सिक्सटी प्रो प्लस के बराबर इसकी कीमत जा सकती है। सत्तर हजार रुपए के हिसाब से एक फोन होने वाला है। लेकिन इस फोन के अंदर खास बात क्या होगी? वेल, यहाँ पे आपको 6.8 इंच का क्वाड एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलेगा, एमोलेड डिस्प्ले होने वाला है। ये 1700 निट्स की पीक ब्राइटनेस होगी। याद रखना ये पीक ब्राइटनेस मैंने बोला है, 800 निट्स की ब्राइटनेस 1700 निट्स में 2x का डिफरेंस नहीं होता। इसका मतलब ये होता है कि जब एचडीआर कंटेंट देख रहे हो तो कहीं भी कोई ब्राइटेस्ट पॉइंट हो गया तो स्क्रीन के किसी पर्टिकुलर एरिया की जो ब्राइटनेस होगी पीक, वो डिसाइड की जाती है। रेगुलर जो ब्राइटनेस रहती है ना वो सस्टेन ब्राइटनेस काफी ज्यादा कम रहती है। इसलिए हमने देखा है कुछ फोन्स के अंदर जहां पे आपको कम ब्राइटनेस देखने को मिलती है पीक के अंदर, लेकिन क्वालिटी आपको काफी जबरदस्त देखने को मिलती है। तो जी हाँ, आप इसे ऐसा मत समझिएगा कि इसकी जो ब्राइटनेस है वो डबल है तो ज्यादा अच्छा एक्सपीरियंस हो जाएगा। एचडीआर कंटेंट के अंदर थोड़ा बहुत फर्क पड़ सकता है, लेकिन रेगुलर यूज के अंदर 1700 निट्स एक नॉर्मल रहने वाला है। इसके साथ ही क्वाड एचडी प्लस रेजोल्यूशन होगा, कर्व्ड ग्लास होगा, यानी कि कर्व डिस्प्ले होता है वो आपको देखने को मिलेगा। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन देखने को मिलेगी, क्वाड एचडी प्लस रेजोल्यूशन है, 120 हर्ट्ज है, डॉल्बी विजन को भी जो डिस्प्ले वो सपोर्ट करेगा। हाँ, इस फोन के अंदर सिर्फ डॉल्बी विजन दिखाने का सपोर्ट है, उसे रिकॉर्ड करने का सपोर्ट नहीं है। इसके साथ ही बात करते हैं यहाँ पे सेकेंडरी डिस्प्ले भी यूं लगाया गया, फोन के पीछे 1.1 का एक एमोलेड स्क्रीन है।
जी हाँ, जिसका यूज करके सेकेंडरी डिस्प्ले पे अलग अलग नोटिफिकेशन, अलग अलग कंटेंट देख सकते हैं। इवन उसका यूज करके पीछे की तरफ जो कैमरा लगाया गया है ना 50 मेगापिक्सल से, उसके सेल्फी भी ले सकते हैं। और सिर्फ इतनी ही बात नहीं है, इसके अंदर जो चिपसेट यूज किया गया वो किया गया स्नैपड्रैगन 888 चिपसेट, मतलब पावरफुल प्रोसेसर होने वाला है। फाइव एन एम की टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है। अब देखते हैं कि इसके अंदर आपको हीटिंग वगैरह के जो इश्यूज होते हैं वो आपको देखने को मिलते हैं कि नहीं मिलते। और एक और इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे ये कि यहाँ पे आपको जो रैम देखने को मिल रही है ना, एट जीबी की L P D R five RAM, जो कि सिक्सटी फोर हंड्रेड मेगाहर्ट्ज की स्पीड पे क्लॉक्ड है। जी हाँ, थोड़ी सी हाई स्पीड पे आपको क्लॉक देखने को मिल रही है। यू एफ एस 3.1 की स्टोरेज है। और अभी जो इन्फॉर्मेशन पता चली उससे ये है कि इसका सिर्फ सिंगल रैम और स्टोरेज का जो वर्जन होता है ना, वही आपको इंडिया में देखने को मिलेगा। जी हाँ, इसके साथ ही इसके अंदर आपको I P sixty seven की रेटिंग देखने को मिलने वाली है। जी हाँ, वही बात करिए M I U I 12.5 के साथ आएगा, Android 11 के साथ होगा। कैमरा सेटअप काफी इंटरेस्टिंग है, 50 मेगापिक्सल का कस्टम इमेज सेंसर है, G N two image sensor देखने को मिल रहा है यहाँ पे, आपको ओ I S देखने को मिल रहा है यहाँ पे। इसके साथ ही 48 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस और 48 मेगापिक्सल का 5x का टेलीफोटो जूम लेंस भी देखने को मिल रहा है, यानी कि 5x का जूम है, 48 मेगापिक्सल का सोनी का इमेज सेंसर है। तो जी हाँ, कैमरे में भी यहाँ पे काफी सही तरीके से काम किया गया है। और इसी के साथ ही फोन 8K में वीडियो, 4K में वीडियो रिकॉर्ड करने के कैपेबल होगा। और सेल्फी के लिए यहाँ पे होल पंच के अंदर 20 मेगापिक्सल कैमरा है और अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है, जिसमें स्पेशल इंफ्रारेड सेंसर भी लगाया गया है, यानी कि अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर का यूज करके आपकी हार्ट बीट को भी मॉनिटर किया जा सकता है। ये भी काफी इंटरेस्टिंग है। स्टीरियो स्पीकर भी इस फोन के अंदर रखे गए हैं और हार्मन कार्डन से जो सर्टिफिकेशन होता है वो मिला है इसे। और ओवरऑल फोन का जो वेट है वो भी यहाँ पे थोड़ा सा ज्यादा हो गया है। Mi 11 ultra का जो वेट है वो है 234 ग्राम। अब ये सुपर फोन होने वाला है, सत्तर हजार रुपए का फोन होने वाला है। सारी टेक्नोलॉजी उसमें यहाँ पे पैक कर दी, देखते हैं एग्जैक्टली कैसा रहता है। और वही बात करें बैटरी और चार्जिंग की, Mi 11 ultra में कैसी, तो पांच हजार एम एच की बैटरी है, लेकिन यहाँ पे 67 वॉट की चार्जिंग का सपोर्ट मिल रहा है वायर्ड और वायरलेस दोनों में। तो जी हाँ, वायरलेस चार्जर भी जो Xiaomi का होता है 67 वॉट वाला, वो भी उसे यहाँ पे अनाउंस कर सकते हैं, क्योंकि फोन के अंदर 67 वॉट की वायर और वायरलेस आने वाली है। और लग रहा है यहाँ पे जानबूझ के 2 वॉट सिर्फ इसलिए बढ़ाए ताकि यहाँ पे शायद वन प्लस को थोड़ा कंपीट कर सके, उनके फोन में 65 वॉट आती है ना। लेकिन पूरी बात यहाँ पे खत्म नहीं हो जाती। इसके साथ एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पे जो Mi 11 फोन है वो भी इंडिया में आने वाला है, और पिछले साल जो Mi 10 आया था ना, ये उसका सक्सेसर होगा। यहाँ पे ये Mi 11 डायरेक्टली कंपीट करेगा वन प्लस नाइन और वीवो के एक्स सिक्सटी प्रो से। और Mi 11 की जो कीमत होगी अराउंड 50,000 के अराउंड एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन इस फोन के अंदर आपको जो स्पेसिफिकेशन देखने को मिलेगी वो भी काफी सही होने वाली है, यानी कि 6.8 इंच का curved quad H D plus AMOLED display देखने को मिलेगा। जी हाँ, ये भी एच डी आर टेन प्लस के साथ होगा, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट होगा, और यहाँ पे आपको 1500 निट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलेगी। और बोला गया कि यहाँ पे आपको 900 निट्स की सस्टेन ब्राइटनेस देखने को मिलने वाली है। ये भी काफी सही चीज है। इसके अंदर स्नैपड्रैगन 888 होने वाला है, फाइव जी होने वाला है, सब सिक्स गीगाहर्ट्ज का होगा जैसे Mi 11 ultra था। और यहाँ पे जो रैम होगी वो होगी L P D R five thirty two hundred megahertz पे क्लॉक्ड, एट जीबी की रैम होगी। यहाँ पे वन ट्वेंटी और टू फिफ्टी सिक्स जीबी का ऑप्शन देखने को मिल सकते हैं। इवन ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पे ट्वेल्व जीबी रैम और टू फिफ्टी सिक्स जीबी वाला भी स्टोरेज वर्जन होता है वो Xiaomi से इंट्रोड्यूस कर दे, ये भी एक सही चीज होगी। और यहाँ पे बात करें तो सामने की तरफ कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन इसे भी देखने को मिलेगी, इसलिए जो फोन की कीमत अराउंड फिफ्टी थाउजेंड का जो मार्क है वो टच कर सकती है। इसके साथ ही बात करें इसके कैमरास की, तो यहाँ पे हंड्रेड एट मेगापिक्सल का मेन कैमरा, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और फाइव मेगापिक्सल का जो टेली मैक्रो कैमरा, जैसे Redmi Note 10 series में है ना, ठीक ठीक वैसे आपको कुछ देखने को मिलने वाला है। इसके साथ ही बीस मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा और यहाँ पे इंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ जो हार्ट मॉनिटरिंग वाला सिस्टम है वो भी यहाँ पे होने वाला है। और यहाँ पे जो स्टीरियो स्पीकर्स होते हैं हार्मन कार्डन के, वो भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। और इसके अंदर जो बैटरी होगी वो होगी फोर्टी फाइव हंड्रेड एम ए एच की, फिफ्टी फाइव वॉट की वायर्ड चार्जिंग, फिफ्टी वॉट की वायरलेस चार्जिंग और रिवर्स वायरलेस चार्जिंग को सपोर्ट करेगा। काफी सही फोन हो जाता है, काफी इंटरेस्टिंग फीचर्स के साथ आपको देखने को मिलता है। देखते हैं आने वाले समय में किस तरह से आता है। और Mi 11 की कीमत अराउंड फिफ्टी थाउजेंड के प्लस होगी, क्योंकि इस टाइप के काफी कमाल के फीचर्स के साथ आने वाला है। फिर भी लग रहा है कि eight G B one twenty G B वाले की कहीं ना कहीं कीमत फिफ्टी थाउजेंड के आसपास रखने की लोग कोशिश करेंगे। और इसके साथ बारी आती है आपके Mi 11X और Mi 11x Pro की। Mi 11X successor होगा Mi 10T का, और जो Mi 10T Pro आया था ना उसका सक्सेसर होगा Mi 11x Pro। यानी कि पहले हमें पता था ना कि Mi 10T Mi 10T Pro में सिर्फ एक सौ आठ मेगापिक्सल कैमरे का फर्क है। यहाँ पे Mi 11 और Mi 11x Pro में यहाँ पे आपको कैमरा का डिफरेंस तो देखने को मिलेगा ही मिलेगा, इसके साथ यहाँ पे आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा प्रोसेसर का। Mi 11X में स्नैपड्रैगन 870 होने वाला और स्नैपड्रैगन 888 देखने को मिलेगा Mi 11x Pro में। टेक्निकली देखा जाए तो ये भी रीब्रांडेड फोन होंगे। Redmi K40 जब बाहर Poco F3 नाम से लॉन्च होने वाला है, वो इंडिया में लॉन्च होगा Mi 11X नाम से, और जो Redmi K40 Pro Plus है वो इंडिया में बन के आएगा Mi 11x Pro नाम से। अब बात करें इसकी जो कीमत है वो क्या हो सकती है, तो ऐसा हो सकता है कि चालीस हजार रुपए तक कीमत शुरू हो जाए आपके Mi 11x Pro की स्नैपड्रैगन 888 के साथ, और Mi 11X की जो कीमत है वो थर्टी थाउजेंड से स्टार्ट हो, क्योंकि यहाँ पे सिक्स जीबी रैम वाला वर्जन है और हो सकता है सिक्स जीबी रैम वाले वर्जन की कीमत ये लोग थर्टी थाउजेंड ले जाने की कोशिश करें। तो देखा जाए तो यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि Mi 11x series के साथ यहाँ पे लोग iQOO से कंपीट करने की कोशिश कर रहे हैं, और क्या पता Vivo के X60 और जो वन प्लस नाइन आ रहा है ना, वहां भी काफी ज्यादा कंपटीशन देने की कोशिश की जा रही है। अगर बात करें यहाँ पे आपको क्या चीजें देखने को मिल रही है, तो यहाँ पे सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंच का full H D plus AMOLED display one twenty hertz refresh rate के साथ आ रहा है। और बात की जाए तो यहाँ पे आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन देखने को मिलेगी। जी हाँ, अगर हम बात करें जो Mi 11x Pro होगा तो वहां पे आपको स्नैपड्रैगन 888 देखने को मिलेगा, और जो Mi 11X है वहां पे स्नैपड्रैगन 870 को भी रखा गया है। प्राइस कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे six G B one twenty G B RAM वाला भी मॉडल है और eight G B RAM two fifty six G B storage वाला वर्जन होगा। लेकिन अच्छी बात यह रहेगी कि L P D R five RAM रखी जाएगी और U F S three point one storage रखी जाएगी। ये फोन भी MIUI 12.5 के साथ चलेंगे, Android 11 होगा इसके अंदर आउट ऑफ द बॉक्स. और अगर हम बात करें कैमरा में, तो कैमरा में जो Mi 11X होगा उसमें 48 मेगापिक्सल कैमरा होगा, लेकिन जो Mi 11x Pro होगा उसमें 108 मेगापिक्सल कैमरा होगा। दोनों ही फोन के अंदर 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस और 5 मेगापिक्सल का जो टेली मैक्रो कैमरा होता है वो आपको देखने को मिलने वाला है। और इसी के साथ ही बात करें अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर इन दोनों ही फोन के अंदर नहीं होगा, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको इन दोनों फोन के अंदर देखने को मिलने वाला है। जी हाँ, इसी के साथ ही कोई हेडफोन जैक नहीं होगा, लेकिन हायर रेस ऑडियो का सपोर्ट होगा, स्टीरियो स्पीकर्स होगा, डॉल्बी एटमॉस के सपोर्ट के साथ देखने को मिलेगा और डेफिनेटली यहाँ पे आपको 5G देखने को मिलेगा ही मिलेगा। और जो Mi 11X Pro होगा ना, उसके अंदर आपको वाईफाई 6 एनहेंस्ड का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा और बैटरी भी दोनों ही फोन के अंदर लगभग 4500 mAh की रखी जाएगी। और यहाँ पे जो चार्जिंग होगी वो होगी 33 वॉट की चार्जिंग दोनों ही फोन के अंदर। बेसिकली बात की जाए तो दो काफी आइडेंटिकल फोन होंगे, Mi 11X, Mi 11X Pro। Camera के अंदर डिफरेंस होगा, प्रोसेसर के अंदर डिफरेंस होगा, अदरवाइज सेम होने वाले हो। और हो सकता है कि जो बेस वर्जन की कीमत में डिफरेंस हो वो शायद लगभग 8 से 10 हज़ार का हो जाए। हो सकता है कि सिक्स जी बी रैम वाला वर्जन ये लोग Mi 11X Pro का निकालेंगे, सीधे एट वन ट्वेंटी एट निकाल दे, और हो सकता है सिक्स वन ट्वेंटी की कीमत ये लोग थर्टी थाउजेंड तक ले जाने की कोशिश करें। तो देखा है तो अभी Xiaomi की ये पूरी प्लानिंग चल रही है। Mi 11 series के अंदर ये लोग अभी चार फोन को प्लान कर रहे हैं। तीस हज़ार रुपये से लेके सत्तर हज़ार का प्राइस पॉइंट को यहाँ पे कवर करने की कोशिश की गई है। बेस में आपका Mi 11X है, फिर 40 के अराउंड आपको Mi 11x Pro देखने को मिलेगा, 50 और 50 से ऊपर वाले सेगमेंट में आपको Mi 11 देखने को मिलेगा रेगुलर वाला, और जो Mi 11 Ultra है उसकी कीमत लगभग सत्तर हज़ार तक जाएगी, जहाँ पे वो कुछ डिस्काउंट वगैरह देने की कोशिश करेंगे किसी ना किसी कार्ड ऑफर के कारण। तो हाँ, अभी के समय में ये कहानी चल रही Mi 11X की। बाकी आप लोगों को इस बारे में क्या ओपिनियन है, आप लोग के फोन्स कैसे लगे, बात नीचे कमेंट बताना ना भूलना। अगर आप लोगों को कोई क्वेश्चन है तो वो भी नीचे कमेंट के अंदर पूछ सकते हो। थैंक यू आपका वीडियो देखने के लिए। आप सुनते हो नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.